कीकेड में डिजाइनिंग सरकिट स्केमाटिक के स्पोकन टुटोरियल में आपका स्वाखत है, अब PCB डिजाइनिंग में सम्मिलित स्टेप्स देखते हैं, पहली स्टेप अभीष्ट सरकेड के लिए स्केमाटिक यानिया रिखे बनाना है, दूसरी step net list बनाना है, तीसरी step सम्मंदित footprints के साथ घटकों का map बनाना है और चौथी step circuit के लिए board layout बनाना है इस tutorial में हम जो पहली step सीखेंगे वो है अभीष्ट circuit के लिए schematic बनाना इस tutorial के लिए हम keycat version 2011-05-25 के साथ उबन्टू 12.04 ऑपरेटिंग सिस्टम की तरहां उप्योग कर रहे है इस tutorial के लिए पूर्वावशक्ता electronic circuit का basic यानी मौलेग ज्यान है इस tutorial के लिए हम stable multivibrator circuit उधारन की तरहां प्रियोग करेंगे Keycat शुरू करने के लिए Ubuntu desktop screen के उपर बाइकोने पर जाए पहला आइकन जो की डैश होम है उस पर क्लिक करें सर्च बार में टाइप करें Keycat और एंटर दबाएं स्क्रीन पर Keycat main window दिखेगी ध्यान दें Ubuntu 12.04 में Keycat का menu बार Ubuntu desktop के उपरी पैनल पर दिखता है एक नया प्रोजेक्ट शुरू करने के लिए File पर क्लिक करें और फिर New पर क्लिक करें अपने प्रोजेक्ट को नाम दें उधारन सुरूप Project 1 ध्यान दें की प्रोजेक्ट .pro extension के साथ सेव किया जा रहा है बहता द्रशे के लिए विल्डो को resize करते हैं ध्यान दें यहां आपका प्रोजेक्ट सेव किया जा रहा है और अगर जरूरत हो तो डिरेक्टरी बदल लें सेव पर क्लिक करें Circuit Schematics E-Schema प्रयोग करके KeyCad में बनाए जाते हैं आप मैं आपको समझाती हूँ कि KeyCad में E-Schema को कैसे शुरू करते हैं KeyCad Main Window के उपरी पैनल पर पहली टैब E-Schema या Schematic Editor कहलाती है E-Schema टैब पर क्लिक करके Schematic Editor खुलता है एक Info Dialog Box दिखेगा जो कह रहा है कि यह है Schematic नहीं ढूण सकता Pokeh पर क्लिक करें हम यहां Circuit Schematics बना सकते हैं E-Schema Window के दाएं पैनल पर जाएं Place a Component बटन पर क्लिक करें अब खाली E-Schema Window पर क्लिक करें Component Selection Window खुलेगी अब हम E-Schema Window में 555 Timer IC Schematic रखेंगे Window के Name छेत्र में टाइप करें 555 और OK पर क्लिक करें यह है LM555N की तरह सर्च परिणाम दिखाएगा इस परिणाम को चुने और OK पर क्लिक करें E-Schema Window पर घटक का Schematic दिखेगा यह आपके कर्सर से जोड़ा जाएगा सिंगल क्लिक करके घटक को स्क्रीन के केंडर पर रखें बहतर द्रशे के लिए जूम इन और जूम आउट करने के लिए अपने माउस का स्क्रॉल बटन प्रेयोग करें उस घटक पर कर्सर रखें जिसे आप जूम इन और जूम आउट करना चाहते हैं आप जूम इन और जूम आउट करने के लिए क्रमशह F1 और F2 कीज भी प्रेयोग कर सकते हैं आप 555 IC पर VCC और GND जोकी Ground Terminal है या तो देख सकते हैं या नहीं देख सकते हैं अगर आप इसे नहीं देख सकते तो e-schema window के बाइपैनल पर जाएं Show Hidden Pins बटन पर क्लिक करें अब हम e-schema window में एक रजिस्सर यानी प्रतिरोध रखेंगे हमने Place a Component विकल पहले चुन लिया था इसलिए सिर्फ e-schema पर क्लिक करें और आप Component Selection window देखेंगे Name छेत्र में Type करें R और OK पर क्लिक करें e-schema पर रजिस्सर स्किमाटिक दिखेगा जो कर्सर से जोड़ा जाएगा सिंगल क्लिक करके e-schema पर कहीं भी रजिस्सर रखें हमें दो अतिरिक्त रजिस्सर की अविशक्ता है हम Place a Component बटन प्रयोग करके दो रजिस्सर प्राप्ट कर सकते हैं लेकिन क्योंकि हमारे पास पहले से ही एक रजिस्सर है आब देखते हैं कि घटक को कॉपी कैसे करें घटक को कॉपी करने के लिए घटक पर राइट क्लिक करें और कॉपी कंपोनेंट चुने घटक की एक कॉपी यानि प्रती आपके करसर से जोड़ी जाएगी सिंगल क्लिक करके E-schema पर कहीं भी इस रजिस्सर को रखें. कीबोर्ड शॉर्टकट C प्रियोग करके यह ज्यादा तेजी से किया जा सकता है. इसके लिए कर्सर को घटक पर रखें और फिर C दबाएं. फिर से यह कर्सर से जुड़ जाएगा. इसे रखने के लिए एक बार क्लिक करें. Shift और Question Mark की दबाकर शॉर्टकट की सूची प्राप्ट की जा सकती है. यहां कीबोर्ड शॉर्टकट की सूची है. इस विंडो को बंद करें. Component Selection विंडो को खोलने के लिए E-schema विंडो पर क्लिक करें. आगे हमें दो केपैसिटर इलेक्ट्रोलेटिक और सिरेमिक की ज़रूरत है. इलेक्ट्रोलेटिक केपैसिटर जोडने के लिए टाइप करें. C, P, 1 और OK पर क्लिक करें. सिरेमिक केपैसिटर जोडने के लिए टाइप करें. C और OK पर क्लिक करें. हमें एक Light Emitting Diode, जिसे LED कहते हैं, की भी जरूरत है. Component Selection Window में टाइप करें, LED और OK पर क्लिक करें. अब हमें एक Power Supply यानि VCC और Ground Terminals की आवश्रक्ता है. यी स्कीमा के दाएं पैनल पर Place a Power Port बटन पर क्लिक करें. Component Selection Window खोलने के लिए यी स्कीमा पर एक बार क्लिक करें, List All बटन पर क्लिक करें और आप अनेक Power Notations की सूची देखेंगे. प्लस 5 वोल्ट चुने और OK पर क्लिक करें. इस स्कीमा विंडो पर एक बार क्लिक करके खटक को रखें. उसी प्रकार Ground Terminal प्राप्त करने के लिए सूची में से Ground चुने और OK पर क्लिक करें. मैं Ground Terminal चुनती हूँ. हमें External यानी बाहरी Power Supply को जोडने के लिए एक Connector की भी जरूरत है. Component Selection विंडो को खोजने के लिए इस स्कीमा पर क्लिक करें. List All बटन पर क्लिक करें और आप एक सूची देखेंगे. Conn विकल्प चुने और OK पर क्लिक करें. नीचे जाएं और सूची से Conn-2 चुने और OK पर क्लिक करें. दोहुले Terminal बाला Connector दिखेगा यह आपके Mouse Pointer से जोड़ा जाएगा. इसको इस्थित करने के लिए एक बार क्लिक करें. अब हम घटको को उचित स्थानों पर ले जाकर उन्हें वियवर्थित करेंगे. घटको को मूव कराने के लिए हम Shortcut की M प्रियोग करेंगे. एक घटक मूव करने के लिए Mouse Pointer को घटक के उपर रखें. मानिये Register और M दबाएं. इस स्खीमा पर एक बार क्लिक करके हम इस Register को IC555 के दाइन तरफ स्थित करेंगे. LED को घुमाने और इसे उर्दवाधर करने के लिए हम Keyboard Shortcut की R प्रियोग करेंगे. अब हम देखेंगे कि Circuit Diagram के अनुसार घटको को कैसे जोड़ें. अब घटको के Interconnection यानि जोडने के साथ शुरू करते हैं. इस स्कीमा के Dive Panel पर Place a Wire बटन पर क्लिक करें. अब हम दो रजिस्टर्स को जोड़ेंगे. दोनों रजिस्टर्स के किसी एक नोड पर क्लिक करके हम तार जोड़ेंगे. अब हम IC555 की सातनी पिन को दो रजिस्टर्स को जोडने वाले तार से जोड़ेंगे. आइसी 555 की सातनी पिन पर क्लिक करें और फिर दो रजिस्टर्स को जोडने वाले तार पर क्लिक करें. ध्यान दें यह है अपने आप से एक जंक्षन बनाएगा जो नोड की तरह दिखता है. मैंने खटको को पहले ही जोड लिया है और इसे सेव कर लिया है. अब मैं समय को बचाने के लिए पहले से बनाया हुआ. स्किमाटिक खोलूंगी और प्रियोग करूंगी. मैं फाइल मेनियो पर जाऊंगी और ओपन पर क्लिक करूंगी. एक कन्फरमेशन विंडो खुलती है. येस पर क्लिक करें। मैं वांचित डारेक्टरी से प्रोजेक्ट1.sch चुनूंगी. अब मैं पहले विंडो को रिसाइज करती हूँ. और फिर मैं ओपन पर क्लिक करूंगी. मैं ओपन पर क्लिक करूंगी. यहां पहले बनाया हुआ स्किमाटिक है. अब हम देखेंगे कि घटकों की कैसे तिपणी करें। तिपणी करना प्रते घटकों अधुतिय पहचान देता है। टिपणी करना घटकों के क्वेशन मार्क को अधुतिय नमबर्स के साथ बदलेगा। इसकीम आँपके ऊपरी पैनल पर अननोटेट स्केमाटिक बटन पर क्लिक करें। यह एननोटेट स्केमाटिक विंडो को खोलेगा। इस विंडो में configuration, default रहने दे, annotation बटन पर क्लिक करें। यह आपको चताबनी देगा कि यह सिर्फ बिना टिपपणी वाले घटकों की टिपपणी करेगा. OK पर क्लिक करें, Annotate Schematic Window पर Close बटन पर क्लिक करें, ध्यान दें कि घटकों पर Question Marks विशिष्ट नमबर्स के साथ बदले गए हैं. File पर क्लिक करें, और इस Schematic को Save करने के लिए, Save Whole Schematic Project चुने, File पर क्लिक करें और Quit चुने, यह e-schema window को बंद करेगा. अब KeyCAD Main Window पर जाएं, File पर क्लिक करें और Quit चुने, यह KeyCAD में Circuit Schematic बनाने के इस टुटोरियल के उद्देश्य को पूरा करता है. आप सारांशित करते हैं कि इस टुटोरियल में हमने क्या सीखा? шаा सर्केटरियल में हमने नेमण सीखा? सर्केट इसकेमयाटिक बनाने के लिए KeyCAD में e-schema का प्रयोक करना, सर्केट इसकेमयाटिक के टिप्पडी करना निमण नियक्कार्य का प्रयास करें. कंपोनेंट सेलेक्षन बिन्ड़ू प्रयोक करके e-schema पर Component Inductor रखें. ए, एक्स और वाई, शॉर्टकट कीज का अनुवेशन करें, निमने लिंक पर उपलब दे वीडियो देखें, यह इस पोकन टुटॉरियल प्रोजेक्ट को सारांशित करता है, अच्छी बैंडविट ना मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हैं, स्पोकन टुटॉरियल प्रोजेक्ट टीम, स्पोकन टुटॉरियल का उप्योग करके कारिशाल आएं चलाती है, ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को प्रमाण पत्र देते हैं, आधिक जानकारी के लिए एक रपया, कॉन्टैक्ट एट स्पोकन हाइफन टुटॉरियल और जी पर लिखें, स्पोकन टुटॉरियल प्रोजेक्ट टॉक्टॉर टीचर प्रोजेक्ट का हिस्टा है, यह भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राष्ट्य साक्षर्ता मिशन द्वारा समर्थित है, इस मिशन पर अधिक जानकारी स्पोकन हाइफन टॉटॉरियल डॉ ORG slash NMEICT hyphen intro पर उपलब्द है, IIT Bombay से मैसरती आ रहे है, आपसे विजा लेती हूँ, हमसे जोडने के लिए धन्यवादॉ